अभी का मौसम, सुबह में ठंडी, दोपहर में गर्मी, शाम को बारिश, सब जगह यही है। तो ऐसे में हमें ऐसा क्या खाना चाहिए जिससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहे और एकदम चटपटा भी हो और टेस्टी भी हो और बच्चे और बड़े दोनों ही खा सके और साथ में इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल ऐसी ही रेसिपी मैं लेकर आई हूँ जिससे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा और बहुत फटाफट भी बन जाएगी, बिना तेल की है और चटपटी और टेस्टी है। आज से पहले ऐसी रेसिपी आपने शायद ही कहीं देखी होगी।
नमस्ते दोस्तों, Parul Bhanushali की रेसिपी में आपका स्वागत है। बिल्कुल नई और इजी रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब, बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।
ये सब चीज़ों की मिठाइयाँ तो हमने बहुत बना ली, पर चटपटा और टेस्टी नाश्ता भी बन सकता है क्या? जी हाँ, बिल्कुल बन सकता है। और एक एक दाने में स्वाद और ऐसा कि बच्चे हैं ना मांग मांग कर खाएँगे और जो अभी का माहौल है उसके लिए एकदम बेस्ट है ये सारी चीज़ें। और इन सब के फ़ायदे के बारे में तो हम जितना भी कहें ना उतना कम है, मतलब कि बहुत ही चटपटा, जिसके लिए हमने यहाँ पर एक चटपटा मसाला बनाया है जो कि इस मौसम के लिए एकदम बेस्ट है। तो कैसे बनाते हैं ये मसाला, तो देख लेते हैं इसकी सामग्री। हमने यहाँ पर एक चम्मच से थोड़ा सा कम उतना काली मिर्च का पाउडर लिया है और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर घर की सौंठ ली है, जो हम अदरक में से सौंठ बनाते हैं ना वही। और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नॉर्मल नमक लिया है और आधा चम्मच मैंने काला नमक लिया है। यहाँ पर हम ये सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें जो हमने सौंठ और काले मिर्च का पाउडर लिया है वो हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदाकारक है और जो हमने ब्लैक सॉल्ट लिया है वो भी हमारी पाचन शक्ति के लिए बहुत ही फ़ायदाकारक है। यहाँ पर कढ़ाई में हमने सिर्फ एक चम्मच घी लिया है। घी को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर घी के बदले में आप तेल का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर हमने एक कटोरी बादाम लिए हैं। बादाम के भी फायदे हम सब जानते ही हैं, बहुत सारे खजानों से भरपूर है। इसे हम धीमी आंच पर एकदम डार्क कलर आने तक सेक लेंगे। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा कम भी सेक सकते हो, पर मैंने इसे डार्क कलर का बनाया तो मेरे घर पर ये ज़्यादा पसंद आया। अब वही घी के अंदर हम एक कटोरी काजू को भी सेक लेंगे। धीमी आंच पर ही सेकना है ताकि ये अंदर तक एकदम क्रिस्पी हो जाए।
अब ये दोनों सामग्री को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। हम वही कढ़ाई में हमारे 150 ग्राम के जितने मखाना ले लेंगे। इसे भी हम धीमी आंच पर 4-5 मिनट तक अच्छे से सेक लेंगे, क्योंकि मखाना जो होते हैं ना एकदम कापूस की तरह होते हैं। इसे एकदम क्रंची होने तक हमें सेकना है। देखिए इस तरह से हम हाथों में दबाकर तोड़ ले ऐसे। और हमारे ये ड्राई फ्रूट भी हमने पहले सोते कर लिए थे, वो भी ठंडे हो चुके। फिर से हमने कढ़ाई में एक चम्मच घी ले लिया है। घी के अंदर हमने हमारा जो मसाला तैयार किया था वो ले लिया है और आधा चम्मच से कम उतनी हमने हल्दी ले ली है। गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पर बंद कर दिया है ताकि हमारे मसाले जल ना जाए। और अब हमारे पहले से सेके हुए मखाना इसके अंदर ऐड कर देंगे ताकि सारा जो मसाला और हल्दी है ना मखाने के ऊपर कोट हो जाएगी, तो एक एक दाना एकदम स्वादिष्ट बन जाएगा। और जो हमारे ड्राई फ्रूट को भी हमने रोस्ट करके रखा था वो भी मखाने के साथ ऐड कर देंगे। थोड़े से मैंने काले वाले किशमिश ले लिए हैं, इसे भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि सारा मसाला इसमें कोट हो जाए, मतलब कि एक एक दाना स्वादिष्ट बन जाएगा। आप यहाँ पर थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी ले सकते हो। आज का ये चटपटा और टेस्टी Makhana chiwada की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आप मुझसे और भी कोई रेसिपी की जानकारी चाहती हो तो मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हो। Thank you for video watching.